हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख ही रहे हो ये केक जो है कितनी सॉफ्ट बनी है, इसे मैंने Kadhai Mein बनाया है। तो चलिए आज हम इसकी मेकिंग देखते हैं। सबसे पहले हम एक बोल लेंगे, उस बोल पे मैंने ये चालनी रख दी है, Maida चालने के लिए आती है। उसमें मैं डेढ़ कप Maida का प्रयोग कर रहा हूँ। आप चाहे तो अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा Maida का भी प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें half teaspoon baking soda, half teaspoon baking powder डालेंगे। बेकिंग इतना कुछ डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से चम्मच से मिला देंगे। उसके बाद इसे चाल देना है दोस्तों, ताकि इसमें जितने भी बड़े बड़े दाने होते हैं मैदे में वो आसानी से बाहर निकल सके। अगर हम नहीं चालेंगे तो हो सकते हैं ये बाद में दाने ये अच्छी तरह से फूले नहीं केक, तो इसे अच्छी तरह से चाल लेना है। अब मैं इसमें तीन चम्मच चीनी ऐड करूँगा। अगर आप मैदे का प्रयोग ज़्यादा करोगे तो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी का भी प्रयोग ज़्यादा करोगे दोस्तों। उसके बाद मैं इसमें half cup Fortune refined oil डालूँगा ताकि ये जो केक है वो अच्छी तरह से सॉफ्ट बन सके। फॉर्चून रिफाइंड ऑयल डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। मैं इसमें प्रेशर से इसे मिला रहा हूँ दोस्तों। अगर आपके पास ये नहीं तो आप चम्मच से भी मिला सकते हैं। अगर ये अच्छी, इससे अच्छी तरह से नहीं मिल रही है तो हम इसमें हाथों का भी प्रयोग करेंगे ताकि जितने भी इसमें दाने हैं वो अच्छी तरह से मिल सके। अगर ये दाने रहेंगे तो केक जो है अच्छी तरह से फूलेंगे नहीं दोस्तों, इसलिए दोनों हाथों से इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। मिलाने के बाद हम इसे गुठलियाँ बना करके देखेंगे दोस्तों। अगर ये गुठलियाँ आसानी से बन जाएगी तो ये जो जो मैदे हैं वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं, सारे मैदे में मिल चुके हैं हमारे फॉर्चून रिफाइंड ऑयल। देखिए अच्छी तरह से गुठलियाँ बन रही है, इसका मतलब ये अच्छी तरह से मिल चुकी है। अब मैं इसमें खास चीज़ डालने वाला हूँ, वो है दही। जी हाँ दोस्तों, अब मैं इसमें आधा कटोरी मैं इसमें दही डाल रहा हूँ। दही डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लेना है दोस्तों। दही डालने से ये होगा कि ये जो केक है अच्छी तरह से फूलेंगे दोस्तों। इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसमें अब हम हाफ कप पानी ऐड करेंगे। मैं उसी दही की कटोरी में ही पानी ऐड दे करके इसमें मिला रहा हूँ ताकि इसमें जितनी भी दही है वो फिर से इसमें ऐड हो सके। उतनी क्वांटिटी में देना है दोस्तों जितनी कि ये पतली ना हो, गाढ़ी रहे। अगर पतली हो जाएगी तो ये केक फूलेंगे नहीं। और हाँ दोस्तों, सबसे खास बात, आप जब भी मिलाओ इसे घड़ी की दिशा में ही हाथ को घुमाना है। अगर आप उल्टी दिशा में घुमाओगे तो ये जो केक है वो फूलेंगे नहीं। सबसे ज़रूरी बात यह है दोस्तों, इसलिए इसे अच्छी तरह से मिलाना है, वो भी घड़ी की दिशा में ही हाथ को घुमाना है दोस्तों। इसे थोड़ी देर घुमाने के बाद इसे थोड़ी देर रेस्ट के लिए छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट। उसके बाद इसमें उसके बाद इसमें हाफ टी स्पून के लगभग Vanilla acence ऐड करेंगे ताकि ये अच्छा से इसमें महक आ सके। इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। जैसे ही ये मिल जाएंगी उसका बाद मैं इसे कप में बनाने वाला हूँ दोस्तों, ताकि ये जब भी लोगों की इच्छा करे आप लोगों की, आप आसानी से बना सको इसे। इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत आसानी से बनती भी है और 10 से 15 मिनट में ये कुक भी हो जाती है।
ये अच्छी तरह से मिल चुकी है। अब मैं इसमें चम्मच की मदद से जितने भी कप हैं वो कप में मैं इस सारे बैटर को फिल कर दूंगा। मैं इसमें चार कप का प्रयोग कर रहा हूँ। अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी तो आप ज़्यादा कप का ही प्रयोग कर लोगे। और इसमें ये जो बैटर है वो ज़्यादा नहीं डालना है, ताकि अगर हम ज़्यादा डालेंगे तो ये केक फूलेगी तो सारे बैटर बाहर आ जाएंगे। इसमें अच्छी तरह से मैंने चारों कप में भर दिया है और उसी अच्छी तरह से एक बार हिला लेना है ताकि जितने भी अंदर बबल्स हैं वो निकल जाए। और मैं इसे कढ़ाई में बनाने वाला हूँ दोस्तों, वो भी बिल्कुल आसान तरीकों में। ये जो केक है इस केक को आप माइक्रोवेव या फिर कुकर में भी बना सकते हो। अगर आपको उसकी भी रेसिपी देखनी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे दोस्तों, तो मैं उसकी भी रेसिपी अपने वीडियो पे अपलोड कर दूंगा। देखिए ये केक लगभग पंद्रह मिनट में रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी सारे केक जो है वो फूल चुकी है। अब हम इसमें टूथपिक की सहायता से चेक करेंगे कि अंदर भी केक पकी है या नहीं। ये अब केक बिल्कुल रेडी है और ये केक जो है बहुत ही सॉफ्ट बनी है। मैं अभी आपको ये केक दिखा दूंगा ये केक जो है कितनी सॉफ्ट बनी है। आप जब भी चाहे आसानी से इसे घर में आप बना सकते हैं दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं ऐसा वीडियो दूं आप तक अवश्य पहुंच सके। देखिए ये केक जो है कितनी सॉफ्ट बनी है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।